नमोने मैं स्टुडेंट्स वेलकम बेक बीबी बीएन ओनलाइन क्लास पच्छो हम पढ़ रहे थे नविन शब्दानाम यानि हमारे देनिक जीवन में उप्योग आने वाले और हमें हमारे आजपास दिखने वाले जो भी जीव हैं वस्त्वे हैं है ना जो भी कलर्स हैं उनके नाम सारे नविन शब्दानाम के अंतरगत आते हैं तो हमने पहले कर लिए हैं उश्पो के नाम कर लिए हैं फलो के कर लिए हैं रिक्षो के कर लिए हैं आज हम करेंगे वर्णाहा अर्थात रंग कलर हमारे जीवन में कलर का रंगों को कितना महत्व है वो आप जानते हैं ठ के नाम है वह हम आज पढ़ेंगे वर्णह अर्थार रंग क्रिश्णह शाम क्रिश्णह शाम काला रंग वगवान क्रिश्ण का नाम उनके शाम वर्ण की वज़े से पढ़ा है ठीक है तो क्रिश्ण का मतलब क्या होता है काला शाम का मतलब भी क्या होता है काला पीत है, पीत है पीला रंग, पाटल है, पाटल होता है गुलाबी रंग, कोंसा होता है? गुलाबी रंग, ठीक है? धूसर है धूसर जो होता है धूसर कलर धूसर है धूल जैसा अना मतमेला मतमेला कलर क्या होता है धूसर है फिर है नील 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 है रक्त है लाल रक्त का रंग लाल होता है न तो रक्त है जो कलर होता है वो लाल रंग के लिए प्योग में आ हरीत हरा स्वेत है और धुबलह सफेद रंग सफेद रंग और ध्वल है एक एर्थ होता है सफेद ठीक़ सफेद को हम धवल भी बोलते हैं और स्वेत भी बोलते हैं स्वेतवर्णों वाली कौन सी है? स्वेतवस्त्र धारेनी माता सरस्वती है न उसमें आता है न स्वेतवस्त्र धारेनी फिर है पश्व है अर्था पशुप पश्व के नाव गो या धेनू किसे बोलते हैं गो या धेनू गाय माता कुँ गाय कीक है फिर है कुकुर है शुनकह कुकुर है या शुनकह क्या होता ह कुतता है चागह या औजह चागह या औजह बकरा और अजह बकरी झोह टकह यह अश्य है गोडा एक एक शब्दों के कि एक शब्द और मिल रहा राइए और संस्च्रिक के दोधि मिल रहे हैं कुछ-कुछ शब्द होगे ठीक है नखूल हे और अऔर है भिर्ल ही 비्ल आया मुषक आते हो हुआ गजह या हस्त है हाती इसमें लिखावा है हस्ती हस्ती नहीं हस्त है क्या होता है हाती फिर है कपी या वान्रह क्या होता है बंदर मक्रह और नक्रह मगरमच मगरमच को क्या बोलते हैं नक्रह कहके निचे रह और मक्र दोनों गा एक ही है मगरमच कच्छपह कच्छवा एक होता है कूरमे है कूरमे भी क्या होता है कच्छवा उद बिडाल है बिडाल तो देखो बिलाव हो गया और उद और जोड़ दिया तो वो क्या हो गया उद बिलाव उद बिडाल है उद बिलाओ महिशह भेशा और महीशी या महिशा क्या होती है भैस और महिशह भेशा महिशा सूर मर्दिनी अम्बे माता के लिए आता है ना महिशा सूर मर्दिनी महिशे का जिसका रूप होता है जिस राक्षस का उसका वद करती है अम्डे मा तो उनका नाम क्या पढ़ गया महिसा सूर मर्देनी यानि महिस प्लस असूर महिस नामक असूर का वद करने वाली महिसा सूर मर्देनी ठीक है फिर नेक्स्ट है व्रिशह या व्रिशब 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 बैल म्रिग राजह म्रिगो का राजा जंगल का राजा या म्रिगो का राजा हिरनो का राजा या सिंगह क्या होता है सेर सेर खरह या गर्दबह या एक नाम हो रहे रासबह किसके लिए बोला जाता है घदे के लिए घदा गर्दबह, खरह, रासबह, उसको क्या बोलते हैं, घदा, हरीन, क्या होता है, हीरन, हरीन है, हीरन, दो नाम और, एक तो म्रिग होता ही है, म्रिग है, माता सिता ने जो म्रिग की तरफ इसारा किया था, उसमें म्रिग नाम लिया गया था ना, हीरन, म्रिग है, एक होता है, एन ह मिग्व हेरण हेरण आपको शब्द देदिया जाए हीरण कि है जैसे न देदिया या मम्रिग्ः देदिया कोई प्रियाईवाची शब्द लिखिया in Sanskrit मैं हुआ न प्रियाईवाची लिखत ऐसा देदिया जाए तो आप लिख सकते हैं उसके हरीनह एनह है ठीक है सब की एक जैसे है तो वह परियाएवाची हो गए ना उसके अलग-अलग होत सारे नाम हो गए चित्रकह चीता चित्रकह चीता उस्ट्र ग्रीव है उस्ट्र क्या होता है उस्ट्र क्या बताया था उट और ग्रीवा क्या होती है गर्दन गृवा किसको बोलते हैं हम गर्दन को उस्ट्र गृवा यानि उट के जैसी जिसकी गृवा होती है गर्दन होती है जिराफ प्राचिन काल में इन शब्दावलियों को यूज किया जाथा था जितने भी हमारे श्लोक हैं नाम परतलित है इनी शब्दो से बनेतने हैं यह ठ्लीं को उलग नहीं है रिक्षः रिच का संस्क्रीट शव्दि का है एता प्यूसा सथ 실न रिक्षः और भल्लुक है क्या वोलते हैं उसको भालूट दियुक है रिक्षह और भल्लू कहे क्या बोलते हैं उसको भालू ठीक है रिक्षह भल्लू कहे भालू व्रिकह भेडिया शशकह एक होता है खरहा खरगोश श्रिंगालह जम्बू कहे जम्बू कहे गीदड सियार जो चालाक होता है वो वाला है मयुह बारह सिंगा जिसके बारह सिंग होते है उसको क्या बोलते हैं सैंस्क्रीत में नेक्स्ट है पक्षिनह, पक्षियों के नाम काकः है, कववा, एक कववे को एक चब दोर होता है वाईशह, क्या होता है, कववे, कववा वाईशह भी किसको बोलते हैं, कववों को बकः है या वकः है, बगूला मराल है, या हन्स है, किसको बोलेंगे, हन्स को मयूर है, क्या होता है, मोर नेक्स्ट है, कुक्कुट है, कोन करता है, कुक्कुट है कुक्कु करता है न, मुर्गा, कुक्कुट की देवने निकालता, उसका नाम क्या है कुक्कुट है, मुर्गा, शेनह, बाज शेन है बाज, कपोत है कबूतर, शुक है तोता, चातक है चातक है पक्सी होता है न, चातक है पपीहा, चटक है चीडा और चटका चिडिया, सारीका मैना, सारीका क्या होती है मैना और शुकह तोता, तोता मैना पीकह कोयल, पीकह क्या होती है कोयल, ठीक है एक्स पढ़ेंगे हम, वस्तुनी जो चीज़े हमारे आसपास होती है non-living जो things हमारे आसपास होती है उनको क्या बोलते हैं वस्तुनी आसंदिका कुर्सी जिस पर मैं बैठी हूँ अभी चेयर कुर्सी उसको क्या बोलोगे आसंदिका सामने जो मेरे है उसको फलकम या मंच है उसको क्या बोलेंगे मेज और संस्क्रित में फलकम या मंच है शराव है प्याला क्या है प्याला दंड है दंडा गेहम या रिहम घर गेहम या रिहम घर शकटह छकडा बेलगाडी शकटह शकडा शकटह और शकडा किसको बोलोगे बेलगाडी को अब जब भी कहीं वर भी आप जाओ तो ये चीज़े दिखे तो उनको संस्कृत में बोलने के आपको सिस करना संस्कृत ऐसे नहीं सीखते है संस्क्रिट हमारे आसपास की चीजों को हम देख करके हम जिग्या सा उत्पन करते हैं कि उसको क्या कहते हैं संस्क्रिट में फिर हम उसका नाम सर्च करते हैं पढ़ते हैं या मैम से पूछते हैं तब हम संस्क्रिट सीखते हैं धीरे धीरे हम सीख जाते हैं चेकर वस्तुनी, थोड़ी ओर करवा देते हैं, ममा साड़ी पहनती है न, तो ममा की साड़ी को क्या बोलोगे? शाठी का, ममा साठी का पहनली, शाठी का साड़ी, कंकणम, ममा कंकणम भी पहनती है न, कंगन, क्या होता है? कंकनम, कंगन, के यूरम, के यूरम, के यूरम, बाजू बंद, यहां बाजू पे बेहनने वाला गहना होता है मुखुरह या दरपणम, सिसा, करंडी या करंडम, टोकरी, हमारी कीचन में होती है ना करंडी उसको देख करके बोलना है, ठीक है, शाम पतह, मेरे पीछे जो है, शाम पतह, ब्लेक बोर्ड, स्वेत वर्तिका, स्वेत वर्तिका, चोक, जिससे सिक्षिका पढाती है यह सिक्षक पढ़ाते हैं लिखते हैं उसको क्या बोलोगे श्वेत वर्तिका प्रोचनम अब ब्लेक बोर्ड आ गया श्वेत वर्तिका आ गई तो प्रोचनम भी आना चाहिए प्रोचनम डस्टर कक्षह अब यह सब चीज़े किस में होती है कक्षह यानि कक्षा या कमरा फिर क्लास में और क्या चाहिए वेजनम पंखा फिर पढ़ने के लिए आपको लिखने के लिए क्या चाहिए लेखनी लेखनी कलम और कहीं जाते हो प्लेन से तो उसे क्या बोलोगे वायू क्यानम यानि हवाई जहाज ठीकर नेक्स्ट जो थिंग्स है वस्तुनी वो हम कल के वीडियो में पढ़ेंगे बता देती हूँ आपको फिप्ट क्लास की तो ये बुक है बच्चों के पास में अविलेबल है फिप्ट में उनको तो ये चीजे याद करनी है ठीकर हाँ वो रख में लिक लिक के देख सकत जाता है शाम पटा केस लिखा जाता है तो वह रख में लिक लिक के याद कर सकते हैं लेकिन उसको फेर उत्तर हुजत्या में लिखने की इवशक्ता नहीं है प्रही बात फौर्थ क्लास की तो उनके पास घर में भुक नहीं है तो वो इस वीडियो को पोज कर करके लिखेंगे ठीक है ना लिखेंगे और याद तो मेरा वीडियो देखोगे तब ही हो जाएगा था ना दो बार वीडियो सुनोगे याद हो जाएगा और एक बार लिखोगे तब हो जाएगा ठीक है ये एक कलम पढ़ेंगे थोड़ी से वस्तुनी रह गई वो फिर सरीरा अवया है ना सरीर के जो अवय होते हैं सरीर के जो अंग होते हैं सरीरा वया वैवा सरीर के अंग फिर मिष्टानानी मिठाईया यह हम पढ़ेंगे ठीक है और परिवार जनाहा परिवार के लोगों के बारे में झाल